तो दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज हम बात करेंगे किसी स्टॉक्स या इंडेक्स का आप एनालिसिस कैसे कर सकते हो, उसको देख के आप सपोर्ट रेसिस्टेंस कैसे निकाल सकते हो, सपोर्ट रेसिस्टेंस को देख के आगे ट्रेड कैसे ले सकते हो, इंट्राडे में हो चाहे वो swing trading में हो। तो देखिए दोस्तों, मैंने Nifty फिफ्टी का ये चार्ट ओपन करके रखा है और ये फ्राइडे का अपना जो चार्ट बना हुआ ये है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, जो प्रीवियस डे का हाई और लो होता है ना दोस्तों, वही अपना सपोर्ट और रेसिस्टेंस का काम करेगा। तो अभी देखिए मैंने मार्क करके रखा है, ये देखिए ये रेसिस्टेंस है अपना। जब मंडे को मार्केट ओपन होगा ना तो उन्नीस हज़ार छिहत्तर ये वाला रेसिस्टेंस है। अगर इसको ब्रेक करके ऊपर गया तो फिर ये वाला देखिए बीच में यहाँ पे उन्नीस हज़ार एक सौ अठहत्तर तक है। अगर मार्केट ये जो लो है ना, ये देखिए ये लो अपना सपोर्ट का काम करेगा और ये वाला रेसिस्टेंस का काम करेगा। अगर मार्केट हो सकता दोस्तों इसके अंदर ही ओपन होता है, सपोज यहाँ पे देखिए एक ये सपोर्ट बनाया हुआ है, यहाँ पे ओपन हो सकता है, यहाँ पे ओपन हो सकता है, यहाँ पे ओपन हो सकता है, किधर भी ओपन हो सकता है, हम लोगों को मालूम नहीं मार्केट कहाँ पे ओपन होगा। अगर बाय चांस यहाँ पे ही ओपन होता है, जो करंट चल रहा है ना यहाँ पे ओपन होके अगर थोड़ा कंसोलिडेट करके ऊपर ब्रेक करता है ना, तो आप यहाँ का एसएल रख के यहाँ तक का टारगेट ले सकते हो, है ना। अगर अप साइड में जाता है तो, अगर यहाँ प्राइस एक्शन बना के नीचे जाता है यहाँ पे सपोज, तो यहाँ पे आप एसएल रखना और यहाँ पे आप यहाँ तक का टारगेट ले सकते हो। जो ये है ना फर्स्ट टारगेट जो होगा ना दोस्तों उन्नीस हज़ार होगा नीचे की साइड में, और दूसरा टारगेट होगा अपना उन्नीस हज़ार अठारह हज़ार नौ सौ पच्चीस, है ना। तो ये दोनों साइड का बता दिया मैंने Nifty का। और ये जो मैंने वाइट कलर रखा ना दोस्तों, ये डेली बेसिस पे सपोर्ट है। ये जो नीचे है ना ये वाला, ये डेली कैंडल पे आप करोगे ना तो ये सपोर्ट निकल के आएंगे। देखिए ऊपर की साइड में उन्नीस हज़ार दो सौ पचास जब तक नहीं निकलता है Nifty के अंदर, तब तक आप बाइंग का एंट्री मत लेना। यहाँ पे अगर बेरिश कैंडल बनता है ना तो वापस आप सेलिंग का एंट्री लेना, समझ गए ना, क्योंकि ये एक बड़ा क्रूशियल लेवल है, इसको जब तक ब्रेक नहीं करता तब तक आप बाइंग का एंट्री नहीं ले सकते दोस्तों, समझ गए ना। और नीचे वाला आपका जो मेन सपोर्ट आएगा अट्ठारह हज़ार छः सौ पचास का है, ये वाला आप जब तक इसको ब्रेक नहीं करता है ना तब तक आप यहाँ पे जाने के बाद में क्या दोस्तों है थोड़ा बेरिश बन जाएगा, नहीं तो अभी तक भी बेरिश नहीं है दोस्तों, समझ गए ना। ये खाली एक करेक्शन आया इसमें, समझ गए। तो अभी इंट्राडे के लिए बोल दिया दोस्तों, मैंने बता दिया, अगर यहाँ इसको ब्रेक करके ऊपर निकलता तो आप सी बाइंग कर सकते हो, और यहाँ पे अगर वापस यहाँ पे जो ये बना हुआ ना इसको नीचे जाता ब्रेक करता है तो यहाँ तक आप पी बाइंग कर सकते हो। ये ध्यान रखना, ये Nifty का है। अभी मैं आपको Bank Nifty का भी दिखा देता हूँ ताकि आप लोग खुद अपने दम पर ट्रेड ले सकते हो। देखिए ये Bank Nifty का है और इसमें भी मैंने डेली बेसिस पे जो ये वाला है ना वाइट कलर, जो तैंतालीस हज़ार तीन सौ यानी चार सौ पकड़ लीजिए, ये आपका डेली बेसिस पे ऊपर की साइड में जब तक इसको ब्रेक नहीं करता वापस आप बुलिश मत होइए, क्योंकि और नीचे वाला एक ये सपोर्ट है देखिए बयालीस हज़ार छः सौ, ये वाला भी आपका डेली बेसिस पे एक, फिर इसके नीचे वाला है बयालीस हज़ार का, है ना। अभी मार्केट क्या करता है, अपने को इंट्राडे में ट्रेड करना, तो यहाँ पे देखिए जो बना हुआ ना, यहाँ पे अगर सपोज ओपन होता है, यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के ऊपर जाता है तो ये वाला आपका फर्स्ट टारगेट हो गया, कौन सा, तैंतालीस हज़ार का। अगर नीचे यहाँ पे प्राइस एक्शन बना के थोड़ा नीचे जाता है तो ये आपका बयालीस हज़ार छः सौ का ये आपका नीचे की साइड का ट्रेड हो गया। और इससे भी नीचे जाता है तो फिर ये देखिए बयालीस हज़ार चार सौ बयासी ये वाला, है ना। तो सबसे पहले आप सपोर्ट रेसिस्टेंस ढूंढते हो ना, तो दोस्तों जो इंट्राडे का होता है ना प्रीवियस डे का, वो देखिए जैसे ये हाई है तो ये सबसे पहला रेसिस्टेंस ये होगा, और नीचे की साइड में ब्रेक किया तो ये वाला जो लो बना हुआ है ना कल का, ये सपोर्ट का काम करेगा। ये आप देखिए किसी भी इंडेक्स में या स्टॉक में होगा ना, तो वो जो प्रीवियस डे का लो और हाई होता है ना, सबसे मेन इंपॉर्टेंट वही होता है दोस्तों। जब तक उसको ब्रेक नहीं करता उसके अंदर ही ट्रेड लेना अपने को, समझ गए ना। यहाँ पे बेरिश कैंडल बनता है तो यहाँ तक आप सेलिंग का ट्रेड ले सकते हो, यहाँ तक भाई। अगर यहाँ नीचे आके वापस अगर बुलिश कैंडल बनता है तो वापस बाइंग का एंट्री ले सकते हो आप। तो ये मार्केट का एनालिसिस खुद कर सकते हो अपने आप, है ना। यहाँ से अगर आप अप जाता है तो आप कॉल बाइंग कर लेना, यहाँ से नीचे जाता है वापस तो यहाँ पे आप पी बाइंग कर लेना। ये Nifty का हो गया। अभी मैं आपको fin Nifty का भी दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे भी मैंने fin Nifty का लगा के रखा है ऑलरेडी। तो इसमें भी ये देखिए दोस्तों, जो ये ग्रीन कलर है ना, ये जो ब्लू कलर, ये वाला इंट्राडे का है ना, उन्नीस हज़ार एक सौ पचास ये रेसिस्टेंस का काम करेगा और उन्नीस हज़ार चौंतीस ये सपोर्ट का काम करेगा। ये इंट्राडे के लिए, क्योंकि कल का लो ये वाला बना हुआ और हाई ये वाला बना हुआ, तो यही सबसे पहले ये सपोर्ट और रेसिस्टेंस का काम करेगा। और इसको ब्रेक किया तो फिर ऊपर की साइड में ये समझ लीजिए आप उन्नीस हज़ार दो सौ इक्यानवे, यानी मोटा मोटा तीन सौ पकड़ लीजिए, उन्नीस हज़ार तीन सौ के ऊपर जब तक नहीं जाता तब तक आप बाइंग मत लेना। और इसके ऊपर गया तो ये वाला अपना डेली बेसिस पे कौन सा है, उन्नीस हज़ार चार सौ सत्तर का एक ये वाला लेवल है। तो इसको ब्रेक करें तब आप वापस पोजीशन में बाइंग का एंट्री ले सकते हो, समझ गए। यहाँ पे कैंडल कौन सा बनता है वो देखना, प्राइस एक्शन देखना जरूरी है, उसके बिना आप ट्रेड मत लेना। प्राइस एक्शन अगर बेरिश बन रहा है तो यहाँ पे बेरिश का ट्रेड ही लेना आप, समझ गए ना। तो अभी इंट्राडे के लिए सबसे पहले ये वाला हो गया उन्नीस हज़ार एक सौ पचास, इसको ब्रेक किया तो आप कॉल बाइंग कर सकते हो और दो तीन सौ तक आप ट्रेड ले सकते हो। अगर नीचे इसका जो कल वाला लो इसको ब्रेक किया तो आप नीचे जो देखिए यहाँ पे उन्नीस हज़ार नौ अठारह हज़ार नौ सौ इकतालीस का ये ट्रेड ले सकते हो, है ना। तो ये ध्यान रखिए दोस्तों, इंट्राडे में अलग लेवल बनता है और swing trading में अलग लेवल बनता है, क्योंकि ये वाला देखिए उन्नीस हज़ार चार सौ सत्तर डेली बेसिस पे और नीचे अठारह हज़ार सात सौ अट्ठावन ये आपका डेली बेसिस पे सपोर्ट है, ये वाला रेसिस्टेंस हो गया, ये वाला सपोर्ट हो गया। तो ये तो डेली बेसिस पे है, लेकिन अपने को इंट्राडे में ट्रेड करना तो ये जो फर्स्ट ये जो बताया ना मैंने लो और हाई कल का, इसी के बेसिस पे आप ट्रेड करिए। मार्केट गैप अप भी खुल सकता है, अगर गैप अप खुले तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे गैप अप खुला तो यहाँ पे प्राइस एक्शन क्या बनता है वो देख आप ट्रेड ले सकते हो। अगर आप गया तो कॉल बाइंग कर सकते हो, यहाँ से नीचे गया तो वापस यहाँ तक आएगा उन्नीस हज़ार तक। बस यही ध्यान रखिए दोस्तों, किसी भी इंडेक्स का स्टॉक्स का आपको एनालिसिस करना है तो सबसे पहले सपोर्ट रेसिस्टेंस क्या काम करेगा, प्रीवियस डे का हाई और लो, है ना। उसके बाद में देखिए बीच में गैप भी बना हुआ, लेकिन यहाँ पे भी एक सपोर्ट भी बना हुआ है ये ये वाला, तो यहाँ से अगर ब्रेक किया तो यहाँ तक आ सकता है, है ना, और ऊपर का ब्रेक किया तो यहाँ तक जा सकता है फर्स्ट, और इसको आप वापस प्राइस एक्शन बना के ऊपर ब्रेक किया तो फिर यहाँ तक का टारगेट है ये ये वाला डेली बेसिस पे, समझ गए ना। तो बस आप किसी भी स्टॉक्स का इंडेक्स का आप सपोर्ट रेसिस्टेंस खुद खुद के दम पे निकाल सकते हो और आप ट्रेड ले सकते हो, किसी के ऊपर डिपेंड नहीं रहना दोस्तों। लेकिन ये काम दोस्तों आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा तभी जाके कर पाओगे, नहीं तो नहीं कर पाओगे दोस्तों, ये ध्यान रखिए। क्योंकि हर कोई अगर ऐसा करना लग गया तो सब सब बन जाएगा ना, है ना, सब प्रॉफिट करने लग जाएंगे। इसलिए मेहनत करना जरूरी है दोस्तों, बिना मेहनत का आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, समझ गए ना। बस इतना ध्यान रखिए, सबसे पहले जब भी मार्केट का रेसिस्टेंस या सपोर्ट निकालना तो प्रीवियस डे का पहले सबसे पहले वही ढूंढना, उसके बाद में आगे ब्रेक करता है तो आगे वाला देखिए नीचे नीचे ब्रेक किया तो ये वाला, तो ऐसे ही आप सपोर्ट और रेसिस्टेंस निकाल सकते हो दोस्तों, समझिए ना। तो वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।